हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस, इस टाइम गर्मी का समय चल रहा है तो बिल्कुल मन नहीं होता किचन में खड़े होने का। तो आज हम ऐसी ही एक recipe ले करके आए हैं जो कि पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाएगी। तो ये देख सकते हैं गाइस, हमने ले लिया है एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसको हमने काट लिया है रफली और डाल दिया है ग्राइंडर में और चार से पाँच हरी मिर्च ले ली हैं, वो भी ग्राइंडर में डाल दी हैं। और ये हमने ले लिया करीब एक पाव यानी 150 ग्राम टमाटर जिसको हम ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसमें देखिए आज हम लहसुन और प्याज कुछ भी नहीं यूज़ करेंगे क्योंकि जैसा कि मालूम है कि हमारे यहाँ शनिवार और मंगलवार को प्याज लहसुन नहीं खाया जाता है। तो आज है शनिवार, क्योंकि आपके पास जो वीडियो आएगी ना वो आएगी सन संडे को, तो इस वजह से। तो ये देखिए कुछ ले ली पीनट जो कि हमने दो घंटे करीब भिगो दी थी, तो इसको हम बारीक पीस लेंगे। अगर आपका ग्राइंडर ना हो रहा हो, ग्राइंड ना हो रहा बारीक, दो से तीन स्पून आप पानी भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए सारा का सारा हमने पीस कर रख लिया है। ग्राइंडर में जो लगी रह जाती है प्यूरी, चाहे टमाटर की हो चाहे ये पीनट की हो, तो उसमें भी थोड़ा सा पानी ऐड करके हिला करके हमने अपना डाल लिया था टमाटर वाला टमाटर में और पीनट वाला पीनट में, क्योंकि बाद में हम ऐड करेंगे ना। ये देखिए जीरा हमने एक लैडल भर करके ले लिया है ऑयल और उसमें डाल दिया है हाफ टेबल स्पून ज़ीरा और अब डाल दिया अपना प्यूरी जो हमने पीस कर रखी थी, यानी टमाटर, अदरक और मिर्च की। तो ये प्यूरी ले ली है, उसको भी हम पकाएंगे। देखिए आपको लिक्विड ही लग रहा होगा, ठीक है। तो ये इसलिए क्योंकि जो हमारा टमाटर था उस जिस जार में पीसा था उसमें हमने थोड़ा सा पानी ऐड करके अपना इसमें ही डाल दिया है, ठीक है। अब इसमें हम डालेंगे धनिया पाउडर एक स्पून, हल्दी पाउडर हाफ स्पून और अब इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर। आप चाहें तो कश्मीरी मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा हमारे यहाँ कम पसंद की जाती है सब्ज़ी लाल लाल बिल्कुल, इस वजह से। तो ये देखिए हमें डाल दिया है हींग दो से तीन पिंच और अब इसको हम मिक्स करते हुए पका लेंगे। देखिए टमाटर डालने के बाद फिफ्टी परसेंट कुक हो गया था टमाटर, उसके बाद हमने मसाले डाले हैं जिससे कि मसाले हमारे पानी में फूल भी जाएंगे टमाटर प्यूरी में और अच्छे से भुन भी जाएंगे। तो धीमे धीमे अब हम डालेंगे कस्तूरी मेथी। धीमे देखिए फ्लेम अभी हाई थी, टमाटर प्यूरी डाली थी। अब हम करेंगे फ्लेम को धीमा, धीमे धीमे फ्लेम पर भून लेंगे क्योंकि मसाले जले भी नहीं और अच्छे से भुन जाएं। तो इस तरह से मसलते हुए हमने डाल दिया कस्तूरी मेथी और जो इसमें बड़ी बड़ी नसें जैसी थी जड़, तो रेसे हटा दिए हैं उनको। और ये देखिए तेल छूटने दिख रहने लगा है। तो अब हम डाल देंगे इसमें अपनी पीनट प्यूरी। तो ये देख सकते हैं इसको भी अब हम पका लेंगे। इससे बहुत रिच और बहुत यम्मी टेस्टी सब्ज़ी बनेगी। एक बात और गाइस, अगर आप पीनट नहीं डालना चाहते तो इसकी जगह पर आप काजू भी ऐड कर सकते हैं। तो इसको अब हम धीमी फ्लेम पर कुक कर लेंगे क्योंकि पीनट में ऑयल होता है जिसकी वजह से ये बर्तन में चिपकने लगता है। तो इसके लिए कोशिश ये करें कि नॉन स्टिक पैन या फिर आयरन का पैन लें, वो ज़्यादा अच्छा होता है और दूसरे बर्तन में ये ज़्यादा चिपकता है ऑयल की वजह से। तो इसको हम धीमी फ्लेम करते हुए पका लेंगे अच्छे से। ये देखिएगा इस तरह से हम पकाएंगे इसको चलाते हुए। एक बात और गाइस, ये हमारी सब्ज़ी बहुत टेस्टी, बहुत यमी बनती है। तो आप देखते रहिएगा, अभी सस्पेंस है कि हम ये किस चीज़ की सब्ज़ी बना रहे हैं तो वो बाद में पता चलेगा। ऐसी सब्ज़ी है जो कि बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी होती है और ये बहुत कम लागत में सब्ज़ी बन कर के तैयार होती है। तो देखिए इस तरह से हम फ्राई करते जाएंगे। ये देखिए गाइस, हमारा मसाला भुन चुका है। अब इसमें ते ऑयल दिखने लगा है सब तरफ से, तो इसको हम यही इंडिकेशन है कि अच्छे से हमारा कुक हो चुका है। एक बात और गाइस, जिसमें हमने टमाटर प्यूरी और पीनट पीसी थी तो उसका, उसको, उसके जार को हमने हल्का सा पानी डाल करके अपने पीनट में डाल दिया था। ये देखिए गाइस, ये बॉयल पानी है, इसको हम अपनी ग्रेवी के हिसाब से डाल लेंगे, जिस हिसाब से हमें ग्रेवी चाहिए होगा। तो गाइस ये है कि अगर जार का पानी इस समय हम डालते, जैसे ये हम पानी डाल रहे हैं ग्रेवी के लिए, इस समय पर अगर जार को धुल कर डालते ना तो जो उसमें मसाले हमारे लगे होते वो तो कच्चे होते ना। इसी वजह से हमने जब टमाटर प्यूरी और मूंगफली की प्यूरी डालकर भून लिया है तो उसमें कोई भी चीज़ कच्ची नहीं रह गई। इस समय पर अगर जार धुल के डालो तो उसमें कच्चा आ जाता है। तो ये देखिए, इसमें हम डाल देंगे एक स्पून नमक, यह टेस्ट के अनुसार नमक। अब इसको हम बॉयल कर लेंगे। तो हमें इतनी कंसिस्टेंसी तक बॉयल करना है कि जितनी ग्रेवी थिक हमें चाहिए। देखिए आज हम ग्रेवी पतली ही बनाएंगे, मगर देखिए सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो ये देखिए हमारी ग्रेवी जितनी हमें पतली चाहिए उतना हमने बना करके तैयार कर ली है। अब इसको हम करेंगे ठंडा। तो इसको हम अलग बर्तन में निकाल करके रख लेंगे, क्योंकि इसी बर्तन में रखे रह, रहेगा तो ये थोड़ा सा नहीं ठीक रहेगा, तो इस वजह से हम दूसरे बर्तन में करके रख लेंगे इसको। तो ये देखिए इस तरह से हम बर्तन में रख लेंगे, दूसरे बर्तन में करके सर्व कर लेंगे और इसको पूरी तरह से हम ठंडा हो जाने नहीं देंगे। देखिए अगर आपकी मार्केट की बूंदी है, अब मेन इंग्रेडिएंट है इस सब्जी का बूंदी, तो अगर आपकी मार्केट की बूंदियाँ हैं तो आप गुनगुनी ग्रेवी में डालें, और अगर आपकी घर की homemade बूंदियाँ हैं तो आप ठंडा होने के बाद डालें, कोई दिक्कत नहीं, बहुत यम्मी बहुत टेस्टी बनेगी। ये वही बूंदी है जो हम रायते के लिए यूज़ करते हैं, तो जिसकी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बहुत यम्मी बनती है। तो इसको ढक करके रख देंगे पाँच मिनट के लिए। और ये देखिए बन करके तैयार है हमारी एकदम यम्मी टेस्टी। अभी आपको ग्रेवी लग रही होगी, पाँच मिनट के बाद इसकी ग्रेवी बिल्कुल कम हो जाएगी। तो जैसी थिक चाहिए वैसी हमें सब्ज़ी मिल जाएगी। तो आज घर में अगर कोई भी चीज़ ना हो तो बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। फटाफट बूंदी बनाएं और इस तरह से ग्रेवी वाली सब्ज़ी बना कर के तैयार करें। ये बड़े और बच्चे सभी को बहुत पसंद आने वाली है ये हमारी recipe. तो अगर चलिए सर्व करते हैं। एक बात और गाइस, अगर ये हमारी recipe पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर भी। तो ये देखिए यम्मी टेस्टी recipe बन कर के तैयार हुई है हमारी, जो कि बहुत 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 यम्मी से पूरी, चपाती, रोटी, चावल, राइस किसी के साथ, मतलब किसी के साथ भी खाएं, कोई दिक्कत नहीं, बहुत यम्मी। तो हमने घी लगी दो रोटियां देखिए रखें, घी लगी रोटियों के साथ हम इसे सर्व करेंगे। तो नेक्स्ट डे बताइएगा कि आप लोगों के लिए कौन सी हम recipe ले करके आएँ। तो मिलते हैं।